हाय एवरीवन, मैंने क्वेश्चन डाला था यूट्यूब पे, Instagram पे कि आप लोगों को कौन से टॉपिक्स मेरे से सुनने हैं। भतेरे टॉपिक्स आए, खूब सारे टॉपिक्स आए, तो ऑब्वियसली सारे टॉपिक्स का लॉन्ग वीडियो तो नहीं बनेगा, कुछ कुछ टॉपिक्स हम प्रॉपर एक वीडियो में ले लेंगे, एक एक क्वेश्चन और एक एक आंसर, राइट। तो आज वाला जो टॉपिक है वो है PROM, यानी कि प्रीमेच्योर रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन्स, यानी कि डिलीवरी से पहले अगर पानी की थैली फूट जाए तो आपको क्या करना चाहिए, उससे क्या प्रॉब्लम्स होती हैं और ऐसा क्यों होता है, ठीक है। तो PROM is premature rupture of membranes, इस पे हम आज सब कुछ डिस्कस करेंगे। प्रीमेच्योर रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन्स, जैसे कि नाम बताता है, प्रीमेच्योर यानी कि लेबर स्टार्ट होने से पहले, पेन स्टार्ट होने से पहले अगर आपकी पानी की थैली फूट जाती है उसको प्रीमेच्योर रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन्स बोलते हैं। इसी में PROM में अगर एक और P ऐड कर दो, PPROM यानी कि pre term premature rupture of membranes, तो जो एक्स्ट्रा P है वो बताता है कि अभी बच्चा 37 वीक्स का भी नहीं है, यानी कि वो टर्म भी नहीं है, फुल टर्म नहीं, वो प्री टर्म है। तो premature rupture of membranes can be simply PROM जो कि 37 वीक्स के बाद हो रहा है, लेबर पेन स्टार्ट होने से पहले, या फिर PPROM यानी कि pre, pre term premature rupture of membranes जो कि पेन स्टार्ट होने से पहले रप्चर हो गया और बच्चे का टाइम भी पूरा नहीं हुआ है, 37 वीक्स हुआ नहीं है, ठीक है। अब इससे पहली बात तो आपको पता कैसे चलेगा कि पानी फूट गया है। कितने पेशेंट्स मेरे पास आते हैं 9 मंथ्स के अराउंड, जब उनका हल्का हल्का डायलिटेशन स्टार्ट होता है, थोड़ा बहुत सर्विक्स खुलना शुरू होता है, म्यूकस प्लग निकलता है। मैं पहले भी वीडियोस में बता चुकी हूँ कि 9 महीने तक जो बच्चेदानी का मुंह है वो सील पैक रहता है, क्योंकि बच्चे को बाहर के एनवायरनमेंट से बचाना होता है। तो एमनियोटिक फ्लूइड का जो पूरा बलून है, जो गुब्बारा है, वो पूरा फूला हुआ रहता है, बच्चा उसके अंदर तैर-, तैरता रहता है। सिमिलरली जो बच्चेदानी का मुंह है, बच्चेदानी के मुंह पे एक म्यूकस प्लग रहता है जो कि बच्चे को सील करके रखता है बाहर के एनवायरनमेंट से। तो जब ये म्यूकस प्लग निकलता है, जब आपकी डिलीवरी का टाइम आ रहा है 2-3 हफ्ते पहले या 1 हफ्ते पहले, ये प्लग निकल जाता है क्योंकि अब रास्ता खुलना शुरू हुआ है। उस समय आपको एकदम से हल्का सा डिस्चार्ज ज़्यादा आता है, you can say excessive white discharge, और वो इतना ज़्यादा हो जाता है कभी-कभी कि आपके थोड़ा सा पैरों में भी ट्रिकल कर जाता है, थाइस पे भी ट्रिकल कर जाता है और पेशेंट को लगता है मेरी थैली फूट गई, ठीक है।
थैली जब फूटेगी, आप खुद सोचो एक बड़ा गुब्बारा जिसके अंदर पानी भरा है, उसमें आप एक नीडल डाल दो या हल्का सा छेद कर दो, वो फट से फट जाएगी, वो वापस जुड़ेगी नहीं। तो जब आपको इतनी तेज पानी निकलने लगी है कि आपके सारे कपड़े गीले हो गए, आप सो रहे थे, सोते समय भी कई बार रप्चर हो जाता है। ऐसे नहीं कि चलते समय होता है या हैवी काम से होता है, सोते सोते भी रप्चर हो जाता है। रीज़न क्या होते हैं, कॉजेस क्या होते हैं, मैं बताऊंगी थोड़ी देर में। तो जब आपको लगे इतना पानी आ रहा है, रुक ही नहीं रहा है, that is premature rupture of membranes, P R O M. ये जो हल्का फुल्का आ रहा है कि आप चल रहे हो तो हल्का सा ट्रिकल कर रहा है, या आपकी, अ, अंडर पैंट्स गीले हो रहे हैं, आपको वेटनेस लग रही है, that is simply excessive white discharge. But still it is good कि आप अपने डॉक्टर को जाके दिखाएं, it is always good extra precaution, ठीक है। लेकिन हर वाइट डिस्चार्ज के लिए भाग के जाने की जरूरत नहीं है, वो नॉर्मल है। मैंने आपको बताया भी है Pregnancy में वाइट डिस्चार्ज बढ़ता है, स्पेशली जब पेशेंट 35, 36 वीक्स, 37 वीक्स की तरफ जा रही है, तो उस समय सर्विक्स थोड़ा थोड़ा खुलना शुरू होता है, सॉफ्ट होना शुरू होता है, प्लग निकल जाता है, तो हल्का सा डिस्चार्ज एक्सेसिवली दिखता है, ठीक है। तो प्री मेच्योर रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन्स को डायग्नोज कैसे करेंगे? आपको ये फील होगा कि सडन गश ऑफ वाटर आया, सडनली सब कुछ गीला हो गया। हम डॉक्टर्स कैसे डायग्नोज करते हैं? हम आपको लिटाते हैं, हम आपको चेक करते हैं, हम आपकी, अ, जो, अ, विजाइना है वहाँ पर हम एक स्पेकुलम डालते हैं, आपको बोलते हैं कॉफ करो। कुछ लोगों को बिना कॉफिंग के हमको दिख जाता है पानी आ रहा है, एक्सेसिव पानी आ रहा है, यानी कि डेफिनेटली या तो मेम्ब्रेन्स फूट गई हैं। अच्छा, मेम्ब्रेन्स नहीं भी फूटती तो भी कभी-कभी पानी आता है, उसको बोलते हैं हाइंड लीक। हाइंड लीक यानी कि बच्चा जैसे ऐसे है, ये सिर है और ये बम्स हैं, तो बच्चे का ये जो बच्चेदानी का मुंह और बच्चे के सिर के बीच में जो जगह है, अगर वो थैली फूट गई तो उसको बोलते हैं फोर वाटर्स, और ये थैली नहीं फूटनी चाहिए डिलीवरी से पहले, यानी कि लेबर पेन स्टार्ट होने से पहले। इसको हम प्रॉपर बोलते हैं पी आर ओ एम। इस थैली के फूटने से बच्चे को इन्फेक्शन का डर रहता है, ठीक है। एक होता है पीछे की तरफ, क्योंकि बलून तो पूरा इतना बड़ा है ना, इतना बड़ा सैक है, उसके अंदर बच्चा है, तो पीछे से भी कहीं से वो हल्का सा लीक हो सकता है। वो अगर लीक होता है तो आगे वाली जो मेम्ब्रेन है वो तो हमको अच्छी खासी दिखती है। हम जब आपको इंटरनली एग्जामिनेशन के लिए लिटाते हैं, हमको दिखता है कि बैग बना हुआ है, हमको दिखता है कि हमको फील होता है कि मेम्ब्रेन रप्चर नहीं हुई है, लेकिन फिर भी पानी आ रहा है, तो वो पीछे से कहीं से आ रहा है, उसको बोलते हैं हाइंड लीक। उसमें भी इन्फेक्शन का डर रहता है, बट इतना नहीं होता जितना कि ये फोर लीक वाले में होता है, F O R E, fore leak, यानी कि जो बच्चे के सिर के नीचे होता है, ठीक है। तो ये तो दो तरह की लीकिंग हो गई। तो हम चेक करते हैं, पहली बात तो पानी निकल रहा है कि नहीं, पानी निकल रहा है तो डेफिनेटली आपको एडमिट करना है, ठीक है। और कोई इसमें इफ्स एंड बट्स नहीं, हम आपको घर नहीं भेज सकते अगर पानी लीक हो रहा है तो। अगर नहीं दिख रहा है और आप बोलो नहीं आ रहा है, तो फिर हम आपको बोलेंगे कॉफिंग करो, कॉफ करो। कॉफ करने से कई बार जो अंदर पानी होता है वो बाहर निकलना शुरू हो जाता है, उसमें भी नहीं समझ में आ रहा है तो फिर हम आपकी सोनोग्राफी करते हैं। सोनोग्राफी में दिखता है कि भाई लाइकर कम हो गया है। अगर आपकी फॉर एग्जाम्पल 15-20 दिन पहले या एक महीने पहले सोनोग्राफी हुई थी तो उससे कंपेयर करके दिख जाता है कि हाँ लाइकर काफ़ी कम हो गया है। या फिर अगर पहले नहीं हुई थी सोनोग्राफी या बहुत दिन हो गए तो फिर आज एक सोनोग्राफी करेंगे, उसके बाद आपको एडमिट करेंगे या आपको घर भेज देंगे, आपको बोलेंगे भाई पैड लगा के रखो, फ्रेश पैड लगाओ, जिससे हमको पता चले कितना गीला हो रहा है। आपको खुद ही पता चल जाएगा कि मैंने दिन में 4 पैड, अ, सोक कर दिए, पूरे गीले हो गए, और वो फ्लूइड किस कलर का आ रहा है, येलो आ रहा है, ग्रीन आ रहा है, एकदम यूरिन के कलर का आ रहा है, क्या आ रहा है। कभी-कभी यूरिन भी लीक हो जाता है, क्योंकि Pregnancy में जब पेट इतना बड़ा हो जाता है तो यूरिन भी लीक करता है, टॉयलेट जाते जाते यूरिन लीक हो जाता है, बट उसको पेशेंट समझता है।
पेशेंट को समझ में आ जाएगा कि मैं टॉयलेट जा रही थी, मेरी यूरिन लीक हो गई, वो सेंसेशन ही अलग होता है। पानी लीक हो रहा है तो वो आपके पैड से पता चलेगा और आपको हम तीन चार दिन बाद वापस सोनोग्राफी के लिए बुलाएंगे, इनफैक्ट एक दो दिन बाद ही बुला लेंगे अगर आप बोलेंगे बहुत लीकिंग हो रही है। फिर कंपेयर करेंगे कि इस सोनोग्राफी में और इस सोनोग्राफी में क्या फ़र्क है। अगर दिखेगा कि बहुत ज़्यादा लाइकर कम हो रहा है तो डेफिनेटली डायग्नोज होता है पी पी आर ओ एम, यानी कि पी आर ओ एम या फिर बी पी आर ओ एम, ठीक है। एक और, एक दो टेस्ट और होते हैं जो कि आपको जानने की जरूरत नहीं है, बट कुछ टेस्ट ऐसे होते हैं जैसे प्रेगनेंसी टेस्ट नहीं करते हैं, यूरिन डाल के उसमें दो लाइन आती है, इसी तरह से कुछ नाइट्रोजीन टेस्ट होते हैं, फर्निंग टेस्ट होते हैं जो कि हम लैब में कभी-कभी करते हैं, बट उसका आपको जानने की जरूरत नहीं है। और ये ज़्यादातर रिसर्च वर्क में काम आते हैं जिससे हम ये पता कर पाते हैं कि जो पानी आ रहा है वो एक्चुअली फ्लूइड आ रहा है कि विजाइना का डिस्चार्ज है, ठीक है। ये तो कुछ टेस्ट हो गए कि कैसे डायग्नोज करते हैं। अब आपकी प्रेगनेंसी को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। थर्टी सेवन वीक्स तक आपको पता है आप प्री टर्म है। थर्टी सेवन वीक्स के बाद अगर मेम्ब्रेन रप्चर होती है, आपकी डिलीवरी होती है, तो हम उसको टर्म प्रेगनेंसी बोलते हैं। इसमें भी तीन डिविजन्स हैं, थर्टी सेवन से थर्टी नाइन यानी कि सैंतीस हफ्ते से उनतालीस हफ्ते तक अगर आपकी डिलीवरी होती है तो उसको बोलते हैं अर्ली टर्म, यानी कि टर्म है बट अर्ली है, ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर केसेस में डिलीवरी थर्टी नाइन वीक्स के बाद ही होती है। अब थर्टी नाइन से फोर्टी वन यानी कि आपकी डेट निकल गई, आपकी डेट फोर्टी वीक्स की फिक्स होती है ईडीडी यानी कि एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी, लेकिन आप अगर एक हफ्ते उसके ऊपर चले गए, फोर्टी वन वीक्स पहुंच गए, तो थर्टी नाइन से फोर्टी वन होता है, उसको बोलते हैं full term pregnancy. Thirty nine to forty one full term हो गई, थर्टी सेवन टू थर्टी नाइन हो गई अर्ली टर्म। और पोस्ट टर्म किसको बोलते हैं, जब फोर्टी वन से भी ऊपर बच्चा निकल गया, यानी कि आपकी एक हफ्ते तो तक तो एक्सेप्टेबल है, आपकी ईडीडी अगर चौदह मार्च है उसमें आप एक हफ्ता आगे चली गई, इक्कीस मार्च तक चली गई, आपने डॉक्टर से चेक करा, डॉक्टर ने बोला सब कुछ नॉर्मल है, डॉपलर करा रही है, सब नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है। फोर्टी वन वीक्स के बाद भी अगर आपको डिलीवरी नहीं हो रही, उसके बाद अगर कुछ होता है, या तो रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन हुआ या डिलीवरी हुई, उसको हम पोस्ट टर्म प्रेगनेंसी बोलते हैं, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, राइट। अब आते हैं कि अब इसकी वजह से कॉम्प्लिकेशंस क्या होते हैं। मेजर कॉम्प्लिकेशन जो हमको डर लगता है वो होता है इन्फेक्शन, क्योंकि बच्चा का, बच्चे का सिर अगर ये है और नीचे मेम्ब्रेन्स है जो कि बच्चे को विजाइना से और सारे बैक्टीरिया बाहर के एनवायरनमेंट से उसको बचा के रख रही है, ये रप्चर हो गया और आपको लेबर पेन स्टार्ट नहीं हुआ। नॉर्मली ये जो रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन है ये कब होता है, या तो ये अपने आप होता है जब आपको तेज पेन आता है, जब आपको तेज पेन आता है एकदम से रप्चर होता है, जनरली ये डिलीवरी के कुछ, ए, कुछ घंटे पहले ही होता है। तो अगर आपके रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन्स हो गया है और आपको पेन भी आ रहे हैं, प्लीज़ भाग के हॉस्पिटल जाओ, घर पे डिलीवरी हो जाएगी या रास्ते में डिलीवरी हो जाएगी, ठीक है। तो जब ये खुद होता है तो नॉर्मली जब बच्चा बिल्कुल नीचे आ जाता है, बिल्कुल रास्ता खुलने जैसा हो जाता है, खुल ही चुका है ऑलमोस्ट पूरा, तब ये रप्चर होता है। एक होता है आर्टिफिशियल रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन, जो कि मैं अपने वीडियो में बता चुकी, इंडक्शन ऑफ लेबर, यानी कि जब आपको डिलीवरी नहीं हो रही है, टाइम पूरा हो चुका है, रास्ता खुल नहीं रहा है या हल्का सा खुला है, आपको दर्द नहीं आ रहा है, डॉक्टर को लगता है अब इंडक्शन कर देना चाहिए, उसको बोलते हैं आर्टिफिशियल रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन्स। तो इंडक्शन में हम दो तरीके से करते हैं, या तो हम उसमें कोई जेल डालते हैं विजाइना में जो कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स होते हैं जो कि आपके रास्ते को खोलते हैं, या फिर हम ये ए आर एम करते हैं, यानी कि आर्टिफिशियल रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन्स। तो जब नॉर्मल एक तरीके से ये कह लो टर्म प्रेगनेंसी है, और आपको पेन आ रहे हैं, तब वो रप्चर होता है तो उसको पी आर ओ एम नहीं बोलते, वो प्री मेच्योर नहीं है, आपको ऑलरेडी पेन आ रहे हैं या फिर हम उसको इंड्यूस कर रहे हैं, आपको इंड्यूस कर रहे हैं, वो हो गया आर्टिफिशियल रप्चर मेम्ब्रेन्स। बट अगर ये टाइम से पहले हो गया तो डेफिनेटली हमको रिस्क होता है इन्फेक्शन का, क्योंकि आपको पेन आ ही नहीं रहे, आपकी पानी की थैली फूट गई है, बच्चा एक्सपोज हो रहा है बाहर के एनवायरनमेंट से, विजाइना में खूब सारे बैक्टीरिया होते हैं, वो यूट्रस के अंदर जा सकते हैं, तो रिस्क होता है इन्फेक्शन का। दूसरा रिस्क होता है पी पी आर ओ एम में, यानी कि pre mature pre term, pre term pre mature rupture of membranes, यानी कि आप टर्म भी नहीं है, 37 वीक्स भी नहीं है, उसमें रिस्क ये होता है कि भाई डिलीवरी हो जाएगी। नॉर्मली अगर रप्चर मेम्ब्रेन्स हो गए तो 24 घंटे के अंदर दर्द अपने आप चालू हो ही जाते हैं। Generally most of the cases में 24 घंटे हम कुछ नहीं करते, पेशेंट को एडमिट करते हैं, एंटीबायोटिक देते हैं, उसको बोलते हैं पैड लगा के रखो जिससे हमको कलर पता चले कि लाइकर का क्या है। 24 घंटे देखते हैं कि भाई दर्द आ रहा है कि नहीं। अब ये डिपेंड करता है आप कितने वीक्स हैं। अगर आप 34 वीक्स के अराउंड हैं, 34 से 37 के बीच में, तो कोई टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि बच्चा ऑलमोस्ट पूरा बन चुका है, एट्थ मंथ कंप्लीट हो रहा है, नाइन्थ ऑलरेडी, मतलब नाइन्थ आपको लग ही चुका है ऑलमोस्ट, है ना, तो इसमें कोई टेंशन नहीं है। 34 वीक्स से पहले अगर ये रप्चर हो गया, मेम्ब्रेन्स रप्चर हो गई, तो फिर क्या करेंगे? तो फिर ये प्रॉब्लम आती है कि भाई डिलीवरी कब करानी है, बच्चे के लंग्स मेच्योर नहीं है, बच्चे की लंग्स के मेच्योरिटी के लिए आपको स्टेरॉइड इन्फेक्शन इंजेक्शन देंगे, साथ में इन्फेक्शन से भी बचाना है, ये भी देखना है कि भाई बैलेंस रखना है कि इन्फेक्शन भी ना हो और बच्चा भी बहुत ज़्यादा प्री टर्म ना निकले, बच्चे का वेट क्या है, तब प्रॉब्लम्स आती हैं। तो हमारे पास दो रिस्क फैक्टर्स होते हैं, एक तो ये कि आपको इन्फेक्शन हो सकता है और आप प्री टर्म है तो हम डिलीवरी जल्दी करा नहीं सकते, और सेकेंडली अगर आप अपने आप लेबर में चले गए तो हम क्या करेंगे, ठीक है। तो रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन्स हो गया, आप अपने आप लेबर में चली गई, चाहे आप भले थर्टी वीक्स हैं, थर्टी टू वीक्स हैं, कोई कुछ नहीं कर सकता। कोशिश कर सकते हैं दवाइयों से आपका दर्द कम करें जिससे ये बच्चा थोड़े दिन और यूट्रस में रह जाए, बट बड़ा मुश्किल होता है रप्चर होने के बाद। किन पेशेंट्स में ज़्यादा रिस्क होता है ऐसा होने का? या तो बच्चा ब्रीच है यानी कि उल्टा है, या बच्चा ट्रांसवर्स है, क्योंकि जब बच्चा आड़ा होता है या बच्चा उल्टा होता है तो जल्दी रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन्स होता है। और इसमें सबसे ज़्यादा रिस्क होता है कॉर्ड प्रोलैप्स, यानी कि जो बच्चे की नाल होती है जो माँ से कनेक्टेड होती है यूट्रस से, प्लासेंटा से, वो बाहर आ जाती है, ऐसे में बच्चे की डेथ हो सकती है, है ना, बहुत टेंशन वाली बात होती है। उन लोगों में ये ज़्यादा कॉमन होता है जिनको पहले भी ये हिस्ट्री है। प्रीवियस हिस्ट्री में मुझे किसी ने पूछा भी था, मैडम मुझे पिछली बार रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन हुआ था, क्या इस बार हो सकता है? यस, आपको जो भी कॉम्प्लिकेशन पिछली बार हुआ था इस बार आपका रिस्क ज़्यादा है। कभी कभी सर्विक्स की लेंथ छोटी होती है, सर्विक्स की लेंथ हम मानते हैं 2.5 सेंटीमीटर से ज़्यादा होनी चाहिए, ये भी बड़ा कॉमन क्वेश्चन है। ढाई सेंटीमीटर तक सर्विक्स एक्सेप्टेबल है, अगर उसके नीचे है और आप ऑलरेडी you can say आप टर्म नहीं है, 37 वीक से पहले ये शुरू हो गया है या 34 33 वीक्स पे शुरू हो गया, तो फिर चांसेस हैं कि रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन जल्दी होगा। कुछ और रीजंस होते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल यूट्रस में बहुत ज़्यादा पानी भरा हुआ है, डबल Pregnancy है, ट्रिपल Pregnancy है, तो ऑब्वियसली इतना ज़्यादा प्रेशर है कि मेम्ब्रेन्स रप्चर हो जाती है। या फिर मदर सोशियो इकोनॉमिकली बहुत पुअर है, उसका न्यूट्रिशन पुअर है, सिगरेट स्मोकर है, अल्कोहलिक है, तो इन सब चीज़ों से न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी की वजह से भी ये कभी-कभी जल्दी रप्चर हो जाता है। बट जनरली इसका कॉज इन्फेक्शन है। इन्फेक्शन पता कैसे चलेगा? कभी-कभी लोकल इन्फेक्शन, विजाइना का इन्फेक्शन होने की वजह से जो मेम्ब्रेन्स हैं वो फट जाती हैं, तो मेम्ब्रेन फटने की वजह से, पानी लीक होने की वजह से भी इन्फेक्शन होता है, और इन्फेक्शन होने की वजह से भी पानी लीक हो जाता है, मेम्ब्रेन फट जाती है। ठीक है, इन्फेक्शन अगर हो गया तो आपको कैसे पता चलेगा? पहली बात तो आपको फीवर आना शुरू होगा हल्का सा, आपका खुद का पल्स रेट बढ़ना शुरू होगा और बच्चे का पल्स रेट ज़्यादा बढ़ेगा। बच्चे की तो हार्ट बीट है वो आपकी हार्ट बीट से वैसे भी ज़्यादा होती है। एडल्ट्स की हमारी सेवेंटी एटी होती है, बच्चे की वन फोर्टी वन फिफ्टी होती है। बट अगर थोड़ी सी भी आपकी बढ़ी और बच्चे की बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, मतलब अंदर इन्फेक्शन है। आपका जो डिस्चार्ज है उसमें कलर चेंज हो रहा है, येलो से वो ग्रीनिश हो रहा है, या फिर उसमें स्मेल आ रही है, वो बहुत गर्म गर्म निकल रहा है, इसका मतलब अंदर यूट्रस के अंदर इन्फेक्शन हो गया। इसको बोलते हैं कोरियो एमनियोनाइटिस। कोरियो एमनियोनाइटिस यानी कि इंट्रा यूट्राइन इन्फेक्शन। बच्चे की हार्ट बीट गिरनी शुरू हो गई है, बहुत ज़्यादा तेज चल रही है, ये सारे इंडिकेशंस हैं कि भाई आपको इन्फेक्शन हो रहा है। हम जब आपको चेक करते हैं और आपका यूट्रस पे हाथ रखते हैं, आपको एकदम से पेन होगा, वो भी एक इंडिकेट करता है कि शायद इन्फेक्शन हो रहा है। तो इस कंडीशन से बचने के लिए timely intervention, timely caesarean, timely delivery बहुत ज़रूरी है। जो बच्चे टाइम से पहले पैदा होते हैं, आपको पता है उनके ब्रेन पे इफेक्ट पड़ता है, उनको इंट्रावेंट्रिकुलर हैमरेज हो सकता है, उनको सांस लेने में दिक्कत हो सकती है क्योंकि उनके लंग्स फूल नहीं रही हैं। अगर बहुत टाइम से पहले आ, आ, पानी कम हो गया या पानी लीक हो गया तो लंग्स वैसे भी नहीं फूलती हैं, तो बच्चे में काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। बहुत ही रेयर केसेज में जो अच्छे से मैनेज नहीं होते हैं, जिसमें इन्फेक्शन हो गया या एकदम पानी खत्म हो गया, तो बच्चे की डेथ भी हो सकती है। ठीक है, तो अब आप इसके लिए क्या करेंगी, आपको अपना न्यूट्रिशन सही रखना है, आपको अपने डॉक्टर के पास प्रॉपर चेकअप्स कराने हैं, आपको ध्यान रखना है, अगर आपको प्रीवियसली ऐसी कोई हिस्ट्री थी तो आपको बहुत ध्यान रखना है कि इस बार भी मेरे को ये हो सकता है। अगर आपको प्लासेंटा प्रीविया है यानी कि आंवल नीचे है, या फिर एकदम सडनली आपको कोई चोट लगी, एकदम से बीपी हाई हुआ, तो भी चांसेस होते हैं कि भाई आपका जो आंवल है वो जगह छोड़ दे। जगह छोड़ने की वजह से या तो बच्चे को प्रॉब्लम हो जाती है, आपकी मेम्ब्रेन रप्चर हो सकती है, या फिर सडनली मेम्ब्रेन रप्चर होने की वजह से इतना पानी बाहर आता है कि आंवल जगह छोड़ देती है। तो ये सारे आपस में इंटर रिलेटेड है। तो बेसिकली आपको अवेयर रहना है। ये सारी वीडियोस हम बनाते हैं इसीलिए कि आपको अवेयरनेस रखनी है कि हाँ जरा सी भी प्रॉब्लम है डॉक्टर से बात करनी है, चेक कराना है, किसी भी चीज़ को लाइटली नहीं लेना है। बच्चा ढंग से नहीं घूम रहा है, आपको लग रहा है पानी निकल रहा है, आपको लग रहा है आपको फीवर आ रहा है, पेट में दर्द हो रहा है, आपको जाके चेकअप कराना है। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा इस चैनल को, और मेरे को मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आप फॉलो कर सकते हैं। मेरे से पर्सनल कंसल्टेशन के लिए आपके पास दो ऑप्शंस हैं, या तो आप मेरी वेबसाइट पे जाएं Dr Sonal Parihar dot com, इस पे आप जाके इंस्टा मोजो पे एक वहाँ पर एक आपको ऐप दिखे उस पर पेमेंट कर दें, या फिर आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करें, कॉल ना करें, और मेरे से डायरेक्ट वीडियो कॉल या voice call बुक करा लें। Thank you very much.